घोड़े और टट्टू करीब के रिश्तेदार हैं, लेकिन वे बिल्कुल समान नहीं हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार पोनी और घोड़ा एक ही जानवर हैं और एक ही प्रजाति इक्वस कबुलस के हैं। यदि आपको शक है कि क्या आपके पास एक घोड़ा है या टट्टू है, तो कुछ तरीके हैं जिनसे आप पता कर सकते हैं। और यदि आप पहली बार घोड़ा पाल रहे हैं तो ये ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और यहाँ मिलेंगे आपको करीब डेढ़ सौ वीडियो जो आपको बनाएंगे परफेक्ट हॉर्समैन। तो बने रहिए संजीव कुमार गुप्ता चैनल के साथ, जो आपके दिमाग को दे घोड़ों की जानकारी और दिल को दे घोड़ों का शौक। आपको ये पता करने के लिए कि ये घोड़ा है टट्टू है, आपको उसके आकार, नस्ल, आयु, शरीर का बनावट और स्वभाव पता होने चाहिए। उनका साइज चेक करें। घोड़े और टट्टू के बीच सबसे बड़ा अंतर साइज का होता है। एक फुल तैयार घोड़े की हाइट साढ़े छप्पन इंच या उससे अधिक होती है तो वो घोड़ा माना जाता है। उस हाइट से नीचे का कोई भी जो जानवर होता है वो टट्टू ही होता है। मगर ध्यान रखें, घोड़े की कुछ नस्लें छोटे साइज़ की भी होती हैं। एक अच्छा उदाहरण है मिनिएचर घोड़े का, जैसे फलाबेला। ये मिनिएचर घोड़े पहले पालतू जानवरों के रूप में पाले जाते थे और बहुत छोटे होते हुए भी उन्हें घोड़ों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। एक मिनिएचर घोड़ा ज़मीन से चौंतीस इंच से अधिक का नहीं होता और साथ ही साथ मिनिएचर घोड़ा बड़े घोड़ों की तरह अबलक, चीता कलर पैटर्न का भी हो सकता है। पोनी पूरी लाइफ छोटे ही रहते हैं, मगर उनका शरीर घोड़ों के मुकाबले जल्दी तैयार यानी कि फुल मैच्योर हो जाता है। घोड़े धीरे धीरे बढ़ते हैं और उनका शरीर छः से सात साल में फुल तैयार होता है। घोड़े की उम्र 20 से 30 साल की होती है, मगर टट्टू की उम्र 40 से 50 साल तक की होती है और इतनी ज़्यादा उम्र में भी वो काम कर सकते हैं। और एक बात और, अश्व की कैटेगरी में सबसे ज़्यादा उम्र का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी टट्टू के नाम ही है। शरीर का अनुपात चेक करें, यानी कि शरीर की बनावट चेक करें। पोनी का शरीर घोड़े के मुकाबले ज़्यादा गठीला होता है, मतलब शरीर ऊंचाई में ठिगना मगर सीना और कंधे चौड़े होते हैं। टट्टू के ऐसे शरीर की वजह से वो मेहनत करने से नहीं थकते। इनकी हड्डियां मोटी और ज़्यादा भरी हुई होती हैं। गर्दन छोटी और मोटी होती है। सिर भी मोटा और माथा चौड़ा होता है। इनका बैरल भी चौड़ा होता है।
मगर घोड़े ऐसे नहीं होते। उनका सीना और कंधे अलग से चौड़े नहीं दिखते और वो उनकी हिसाब ऊंचाई के हिसाब से चौड़े होते हैं और उनका सिर टट्टू से बड़ा होता है, मगर शरीर के अनुपात में छोटा होता है। इनके बाल और अयाल को चेक करें। पोनी के बाल आमतौर पर घोड़े के मुकाबले घने और मोटे होते हैं। इसकी वजह से पोनी को सर्दी में ठंड नहीं लगती। इसके अलावा घोड़े की अयाल आमतौर पर चिकनी और पतली होती है, जबकि टट्टू की अयाल और पूंछ आमतौर पर घनी और खुरदुरी होती है। इनका स्वभाव को चेक करें। इनके साथ कुछ समय बिताएं, या तो उनके चारों ओर घूमें, थपथपाएं, उनको ब्रश करें। घोड़े के मुकाबले टट्टू शांत होते हैं, मगर वह घोड़े की तरह होशियार भी होते हैं। शांत और समझदार होने की वजह से टट्टू इंसान के बच्चों के साथ अच्छे ढंग से पेश आते हैं। इसलिए बच्चों को राइडिंग सिखाते वक्त टट्टू को ही काम में लिया जाता है। घोड़ों के मुकाबले टट्टू ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं, या यूँ कह सकते हैं कि वो ढीठ ज़्यादा होते हैं और कभी-कभी वो काम को नज़रअंदाज करने की भी कोशिश करते हैं, मगर घोड़े ऐसा नहीं करते। टट्टू और घोड़ों का मिजाज अलग-अलग होता है। टट्टू की नस्ल आमतौर पर स्मार्ट होती है, मगर घोड़े आमतौर पर समझदार नहीं होते। टट्टुओं की ये स्मार्टनेस हमारे लिए अच्छी भी हो सकती है और ख़राब भी, मगर अगर उनको अच्छी ट्रेनिंग मिले तो टट्टू एक बहुत ही शानदार जानवर बन सकता है। अब चूँकि ये छोटे जानवर होते हैं, इसलिए वो अपने मालिकों की परीक्षा लेते रहते हैं और वो जिद्दीपना भी दिखाते हैं। इनकी ताकत चेक करें। घोड़े और टट्टू अलग-अलग काम करने में सही रहते हैं। टट्टू अपनी ताकत, सहन शक्ति और मजबूती के कारण खेत में काम करने में सही हैं। वे अपने से दुगना वजन तक खींच सकते हैं, जबकि एक घोड़ा आमतौर पर अपने वजन से केवल आधा वजन ही खींच सकता है। दूसरी ओर घोड़े एक खेत पर काम कर सकते हैं, लेकिन उनकी ताकत लोगों को ले जाने में अधिक है। वे टट्टू के मुकाबले मजबूत नहीं होते, लेकिन उनके पास भी सहन शक्ति होती है और वे काम करने में ज़्यादा स्मार्ट हो सकते हैं। घोड़ों को अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए टट्टू के मुकाबले ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन और अधिक खनिज यानी कि मिनरल की ज़रूरत होती है।
टट्टू नस्ल ऐसे कठोर वातावरण में विकसित हुई है जहां चारा बहुत ही कम मिलता है और इन स्थितियों की वजह से इनमें दो चीज़ें विकसित हुई। पहली, कम क्वालिटी वाले चारे पर जीवित रहने की क्षमता और दूसरी, ठंड से बचने के लिए मोटे घने बाल। टट्टू खाने में नखरे नहीं करते और इनका वजन यूं ही बढ़ जाता है, इसलिए उनके लिए मोटा होना बहुत आसान है। टट्टुओं में मोटापा एक समस्या है जिससे कभी-कभी उनके पेट में हाजमे की प्रॉब्लम हो जाती है और उन्हें लेमिनिटिस खुर की बीमारी भी हो जाती है, इसलिए उनकी डाइट पर लगातार नज़र रखनी पड़ती है।
अश्व प्रेमियों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक करें, शेयर करें अपने साथियों के साथ और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।